Hello everyone, welcome back to the channel. आज के वीडियो में आप सीखेंगे ट्वेंटी बहुत ही यूज़फुल फ्रेजेस, छोटे छोटे फ्रेजेस हैं जिनको याद करने में भी आसानी है और आप इनको डेली लाइफ में, डेली कॉन्वर्सेशन में भी आसानी से यूज़ कर सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दें और शेयर करें। फर्स्ट फ्रेज है ऑल ओवर अगेन, मतलब दोबारा या फिर से। Your handwriting is very bad, do your homework all over again neatly. तुम्हारी लिखावट बहुत गंदी है, अपना होमवर्क दोबारा साफ साफ करो। On the go, on the go का मतलब होता है बहुत व्यस्त, मतलब very busy. Today I am on the go all day, so I can't come to meet you. आज मैं पूरे दिन बहुत व्यस्त हूँ, इसलिए मैं आपसे मिलने नहीं आ सकता। सो सो मतलब ठीक ठाक, काम चलाऊ, साधारण या मामूली। The dress she wore to the party wasn't much pretty, it was just so so. उसने पार्टी में जो ड्रेस पहनी थी वह बहुत सुंदर नहीं थी, बस ठीक ठाक थी। सो कॉल्ड, सो कॉल्ड का मतलब होता है कहने के लिए, मतलब रियल में जो वैसा नहीं होता लेकिन बस कहने के लिए होता है, नाम के लिए। The so called healthy vegetable sandwich with mayonnaise that you are eating will make you sick and fat. Mayonnaise के साथ कहने के लिए हेल्दी वेजिटेबल सैंडविच जो आप खा रहे हैं आपको बीमार और मोटा बना देंगे। मीन वेल, मीन वेल मतलब किसी का अच्छा चाहना या किसी का शुभ चाहना। Sometimes a mother sounds a bit rude to her children but she always means well to them. कभी कभी एक माँ अपने बच्चों के लिए थोड़ी अक्खड़ मतलब रूड हो सकती है, लेकिन वह हमेशा उनके लिए अच्छा चाहती है। As of now, as of now मतलब अभी तक। It is almost twelve P M but he has not returned home as of now. रात के करीब बारह बज रहे हैं लेकिन वह अभी तक घर नहीं लौटा है। फॉर वंस मतलब अब की बार, इस बार, इस एक बार या केवल इस बार। Please forgive me for once, I will never repeat this mistake again. कृपया मुझे एक बार माफ़ कर दो, मैं इस गलती को दोबारा नहीं दोहराऊंगा। ऑन द स्लाई, चुप चुप के, गुप्त रूप से या चोरी छिपे। She is a diabetic patient, so sweets are forbidden to her, but she eats a lot of chocolates on the sly. वह एक मधुमेह रोगी है, इसलिए उसके लिए मिठाई मना है, लेकिन वह चोरी छिपे बहुत सारी चॉकलेट खाती है। ऑन द शेल्फ, किसी काम का नहीं या बेकार। The leg injury has left him on the shelf for the football match. पैर की चोट ने उसे फुटबॉल मैच के लिए किसी काम का नहीं छोड़ा है, मतलब बेकार कर दिया, वो फुटबॉल मैच नहीं खेल पाएगा। ईजी पीजी, ईजी पीजी मतलब बहुत आसान, बहुत सरल या बिल्कुल भी कठिन नहीं। Mathematics is a easy peasy subject for him, she solves math problems in a wink. गणित उसके लिए बहुत आसान विषय है, वह पलक झपकते ही गणित के सवाल हल कर देती है। यहाँ पर एक और फ्रेज आया है इन अ विंक, मतलब चुटकियों में या पलक झपकते ही। थ्रू एंड थ्रू, हर पहलू से या पूरी तरह से।
He is an evil and mean through and through, we can't trust him. वह एक दुष्ट और मतलबी है, हम उस पर भरोसा नहीं कर सकते। फील ब्लू मतलब दुखी महसूस करना या उदास होना। Whenever I feel blue I like to listen to upbeat music to cheer myself up. जब भी मैं उदास महसूस करता हूँ तो खुद को खुश करने के लिए मुझे उत्साहित संगीत सुनना अच्छा लगता है। इन माइंड्स आई कल्पना में, ख्यालों में या याद में। In my mind's eye I can still enjoy my childhood days. अपनी यादों में मैं अभी भी अपने बचपन के दिनों का आनंद ले सकता हूँ। विशी वैशी कमज़ोर, अस्पष्ट, बेकार या निरर्थक। He was not selected for the job because he gave a few unsatisfactory wishy washy answers to the interviewers. उसे नौकरी के लिए इसलिए नहीं चुना गया क्योंकि उसने साक्षात्कारकर्ताओं को कुछ असंतोषजनक, व्यर्थ के या बेकार जवाब दिए थे। काइंड ऑफ मतलब हल्का सा, थोड़ा सा, कुछ कुछ या थोड़ा बहुत। It was a very busy today so I am kind of tired and need some rest. आज का दिन काफ़ी व्यस्त था इसलिए मैं काफ़ी थक गया हूँ और मुझे कुछ आराम की ज़रूरत है। गोइंग फॉरवर्ड मतलब भविष्य में या आगे चलकर। Our company expects to make a profit going forward. हमारी कंपनी भविष्य में या आगे चलकर लाभ कमाने की उम्मीद करती है। एंड सो फोर्थ मतलब इत्यादि वगैरह या और ऐसी अन्य बातें। Employees were always complaining about their wages, their working conditions and so forth. कर्मचारी हमेशा अपने वेतन, अपने काम करने की स्थिति आदि के बारे में शिकायत करते रहते हैं। इन व्यू ऑफ मतलब के कारण, की वजह से या का ध्यान रखते हुए। In view of the bad weather we will have to cancel our outing. खराब मौसम की वजह से हमें अपना घूमना फिरना रद्द करना होगा। पॉइंट ब्लैंक साफ साफ, सीधा, स्पष्ट, एकदम सीधी या रूखी कही गई बात, कोई बात जो क्लियरली और रूड वे में कही गई हो। Her boss asked her to work at the weekend but she refused point blank. उसके बॉस ने उसे सप्ताहांत में काम करने के लिए कहा लेकिन उसने स्पष्ट मना कर दिया। पिच इन, पिच इन का मतलब होता है मदद करना, सहायता करना या शामिल होना, मतलब कोई काम जो किया जा रहा है उसमें हेल्प करने के पर्पज़ से इन्वॉल्व होना, शामिल होना उस काम में। If we all pitch in together it shouldn't take too long to complete the work. अगर हम सब मिलकर मदद करें तो काम पूरा होने में ज़्यादा समय नहीं लगना चाहिए। तो ये था आज का वीडियो, ट्वेंटी फ्रेजेस थे आपके लिए। ये सभी फ्रेजेस बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल हैं और ज़्यादा डिफ़िकल्ट भी नहीं है। इन फ्रेजेस को आप आसानी से याद कर सकते हैं, अपने कॉन्वर्सेशन में इनको यूज़ कर सकते हैं और अपनी इंग्लिश को इफ़ेक्टिव बना सकते हैं। आप प्रैक्टिस करेंगे इन फ्रेजेस की तो आसानी से ये आपको याद भी हो जाएंगे।